12 मार्च का इतिहास। 1799 ऑस्ट्रिया ने फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा की थी। 1872 लॉर्ड मायो को मौत के घाट उतारने वाले शेर अली को फांसी पर लटकाया गया। 1930 महात्मा गांधी ने सत्याग्रह के लिए अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा शुरू की थी। 1938 जर्मनी ने ऑस्ट्रिया पर हमला किया था। 1942 दूसरे विश्व युद्ध के समय ब्रिटिश सैनिकों ने अंडमान द्वीप खाली किया। उन्नीस सौ चौवन भारत सरकार ने साहित्य अकादमी की स्थापना की। उन्नीस सौ सड़सठ इंदिरा गांधी दूसरी बार देश की प्रधानमंत्री बनी थी। उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई में हुए सिलसिलेवार बम धमाकों में सैकड़ों लोग हताहत हुए। उन्नीस सौ निन्यानवे बीसवीं सदी के प्रसिद्ध वायलिन वादक यहूदी मेनुहिन का निधन हुआ। साल 2003 सर्बिया के प्रधानमंत्री जोरान दिजिनिदिक की बेलग्रेड में हत्या हुई थी।